नमस्कार, चलिए सुनते हैं जापानी लोक कथा बादल भूत, जिसका हिंदी अनुवाद किया है हेमा पांडे ने। एक छोटी सी पहाड़ी गाँव में यारोकू नामक एक जवान व तगड़ा लकड़हारा रहता था। वह पहाड़ों से लकड़ी काटता और उसे बाज़ार में बेचकर अपना गुजारा करता। एक दिन उसका मित्र लकड़हारा पहाड़ों पर लकड़ी काटने गया, मगर वापस नहीं लौटा। कुछ दिनों के बाद एक और लकड़हारा भी लौट कर नहीं आया। कुछ गाँव वाले उन्हें ढूँढने पहाड़ों पर भी गए, किंतु कोई भी नहीं मिला। कितनी अजीब बात है, वे दोनों बिल्कुल लापता हो गए। शायद उन्हें जंगली जानवरों ने मार डाला हो। पहाड़ों में दुष्ट भयंकर भूत प्रेत भी रहते हैं। चिंतित गाँव वालों में यही चर्चा थी। आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें, डरने की कोई बात नहीं है। मैं कल ही पहाड़ों में जाकर उन्हें ढूंढ लाऊँगा, यारोकू बोला। दूसरे दिन तड़के यारोकू घने जंगल के बीच पहाड़ी पगडंडी से ऊपर ऊपर चढ़ता चला गया। वह एक नदी के किनारे पहुँचा। नदी के गहरे नीले पानी की ऊँची ऊँची लहरें रा रा कर पथरीली चट्टानों के किनारे पर टकराती थी। नदी के तट पर एक ऊँचा बड़ा पेड़ था, जिसकी पत्तियों से भरी घनी डालें नदी के ऊपर छाई हुई थी। ओह, मुझे बहुत भूख लगी है, अभी यहीं बैठकर कुछ खा लेता हूँ, यारोकू बड़बड़ाया। पेड़ के नीचे आराम से बैठकर उसने डिब्बे से चावल निकाले और खाने लगा। एकाएक आसमान घने काले बादलों से ढक गया, चारों ओर धुंधला अंधकार छा गया। ऐसा लगा कि हवा बिल्कुल बंद हो गई हो, मगर पेड़ों की पत्तियाँ काँप रही थी। फिर अचानक आसमान में एक चमचम चमकता सुनहरे रंग का बादल दिखाई पड़ा। बादल से एक लंबा चमकीला सुनहरे रंग का धागा लटक रहा था। धागा इधर उधर झूलते झूलते धीरे धीरे यारोकू के पास और भी पास आने लगा। अरे, यह कितना सुंदर बादल है, यारोकू बड़बड़ाया। फिर देखते देखते एक चमकता चांदी का धागा भी झूलते झूलते बादल से नीचे लटकता चला आया। फिर दमकते गुलाबी बैंगनी तरह तरह के रंगों के धागे सुनहरे बादल से लंबे लंबे लटकते इंद्रधनुष से चमकते तरह तरह के रंगों के धागे याराकू के पास और भी पास झूलते झूलते आने लगे। उनकी सुंदरता ने यारोकू का मन मोह लिया। वह खोया खोया सा बस उन्हीं को देखता रह गया। जब तक उसे समझ में आए कि क्या हो रहा है, तब तक रंगीन चिपचिपे धागों ने उसे चारों तरफ़ से कसकर लपेट लिया। जाओ जाओ, भागो भागो, आवाक यारोकू किसी तरह चिल्लाया। मारे डर के चावल का डिब्बा फेंक कर उसने रंगीन चिपचिपे डोरों को अपने से दूर करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी, लेकिन धागे उसे जकड़ रहे थे।
ओई ओई, बादल भूत है ये, वो चिल्लाया। वह जितना भी इधर उधर हाथ पैर मारकर अपने को छुड़ाने की कोशिश करता, उतना ही डोरों के फंदों में फंसता जाता। अब मैं जान गया मैं कि मेरे दो लकहारे मित्रों का क्या हुआ होगा। इसी बादल भूत ने उन्हें खा डाला, अब ये मुझे भी खाएगा। यारोकू ने थरथर कांपते हुए सोचा। बादल भूत ने उसकी ओर पलक मारी, अंगारे से जलती आंखें खोली, वह बंद की। उसके काले पैने दांत बाहर निकले थे और हाथी के जैसे बड़े बड़े कान दोनों ओर फड़फड़ा रहे थे। सुनहरे चांदी व चमकीले रंगों के हजारों धागे लटकते झूलते यारोकू को और भी कसकर जकड़ने लगे। इन चिपचिपे डोरों से छुटकारा पाने के लिए यारोकू इधर उधर छटपटाता रहा। उधर धक्का देकर लाते घूंसे पूरी ताकत से मारता गया। उसे ऐसा लगा कि वह मक्खी की तरह भयंकर मकड़े के जाल में फंस गया है। अचानक उसे अपनी कमर से बंधी हुई कुल्हाड़ी की याद आई। उसने हिम्मत बांधकर पूरी ताकत से कुल्हाड़ी खींची। फिर वह चिपचिपे धागों पर तेज तीखी कुल्हाड़ी से टूट पड़ा। मार मार के काट काट के डोरों के टुकड़े टुकड़े कर डाले। छोड़ो छोड़ो, वो चीखा। बादल भूत कटे फटे धागों को संभाल ऊपर ऊपर उठ पेड़ की घनी पत्तियों में अपने को छुपाने लगा। यारोकू पूरी ताकत लगाकर इधर उधर छटपटाते हुए बहुत मुश्किल से धागों के फंदों से निकल पाया। निकलते ही वह हवा की तरह भागा और हाँफते हाँफते गांव पहुंचकर ही सांस ली। कांपते कांपते यारोकू ने पूरी घटना गांव वालों को कह सुनाई। गांव वाले डर गए। वे बोले, अब हम पहाड़ों में जाकर कैसे लकड़ी काटेंगे, कैसे गुजारा करेंगे, क्या खाएंगे? हाय हाय। फिर सभी गांव वाले जमा होकर यारोकू के सामने हाथ जोड़कर बोले, इस पूरे गांव में केवल आप ही ने इस बादल भूत को देखा है, वह उससे लड़ा भी है। हम सबकी प्रार्थना है कि आप किसी ना किसी तरह से इस बादल भूत को मारकर हम सबको बचाओ। याराकू ने कुछ ही दिनों पहले एक सुंदर लड़की से शादी की थी। अगर इस बादल भूत ने मुझे मार डाला और मैं वापस न आ सका तो मेरी स्त्री का क्या होगा? मेरे बूढ़े माता पिता की देखभाल कौन करेगा? उसने सोचा, मैं क्या करूं, मेरी समझ में नहीं आता है। मगर मेरे गांव वालों का जीवन अच्छी तरह से चलता रहे, यह मेरे अपने जीवन से बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, यारोकू बोला, मैं इस बादल भूत से लड़कर उसको मारने की कोशिश करूंगा, मगर मुझे अभी थोड़ा समय चाहिए। वह पहाड़ों के देवता के मंदिर में गया। सात दिन व रात बिना कुछ खाए उसने देवता की पूजा की। मुझे शक्ति दो, मेरी सहायता करो हे देवता, कि मैं इस भूत को मारकर गांव वालों की रक्षा कर सकूं।
सातवें दिन की रात पहाड़ों के देवता की आवाज़ बिल्कुल साफ़ साफ़ उसे सुनाई पड़ी। याराकू, पहाड़ों के देवता ने तुम्हारी प्रार्थना सुनी, तुम्हारी मांग पूरी होगी, मगर इस लड़ाई में तुम्हारी जान तक जा सकती है। जितना हो सके मैं तुम्हारी मदद करूँगा, मगर यह काम बहुत कठिन है। बादल भूत बहुत ताकतवर है। क्या तुम कठोर व लंबी लड़ाई के लिए तैयार हो? सोचो, अच्छी तरह से सोचो, क्या तुम दिल से तैयार हो? यारोकू ने अपने बूढ़े माता पिता और नवविवाहिता के बारे में सोचा। अगर वह मारा गया और वे सब अकेले रह गए तो उनकी देखभाल कौन करेगा? उसके आँसू टपाटप गिरने लगे। हे पहाड़ों के देवता, मेरे लिए यह निर्णय करना बहुत कठिन है, मगर मैं अपने गाँव वालों को बचाने के लिए बादल भूत से लड़कर उसे ज़रूर मारूँगा। आप मेरी सहायता करो, मुझे शक्ति दो, मेरी रक्षा करो, उसने प्रार्थना की। एकाएक कान फोड़ देने वाली आवाज़ के साथ बादल गरजे, बज गिरने जैसा धमाका हुआ और भयंकर बिजली की ज्वाला ने पूरे आकाश को जगमगा डाला। याराकू ने अपनी आँखें बंद कर ली। जब उसने आँखें खोली तो वो एक विशाल मेढक में बदल चुका था। आसमान बिल्कुल साफ़ था, चारों ओर शीतल चांदनी फैली थी। याराकू मेढक ने धीरे धीरे पहाड़ चढ़ना शुरू किया। चढ़ते चढ़ते वह ताल के किनारे पहुँच गया। चारों ओर शांति छाई थी और आकाश में चमकते पूर्ण चंद्रमा के प्रकाश में ताल की लहरें चमचमा रही थी। पेड़ों पर चिड़िया चुपचाप सोई हुई थी। एकाएक सुनहरा बादल भूत आकाश में तैरते तैरते ऊपर पेड़ों को छूते नीचे आया। तुरंत बीस, तीस, सौ, हज़ारों सुनहरे चमकीले लाल नीले नारंगी हरे झिलमिलाते धागे याराकू मेढक के ऊपर लटकते झूलने लगे। याराकू ने अपने पुष्ट बलवान हाथ पैर खींच तान कर उन चिपचिपे डोरों को तोड़ने की कोशिश की जो उसे लपेटे जा रहे थे। गुस्से में उबलता बादल भूत अपनी डरावनी लाल लाल जलती आँखें खोल काले जहरीले दांत दिखाता। याराकू मेढक को चूर चूर कर खा जाने के लिए बड़े बेग से उछलकर उसके ऊपर टूटा, किंतु याराकू ने बादल भूत को पंजा मार नीचे गिरा दिया। उसने बादल भूत के ऊपर छलांग मारी और उसे उलट दिया। भीषण लड़ाई हुई और ज़बरदस्त कोलाहल हुआ। दोनों चक्कर खा खा कर गिरते, फिर उठते। जब बादल भूत याराकू के ऊपर होता, तब अपने अनगिनत चिपचिपे धागों से उसे जकड़कर उसका गला घोटने की कोशिश करता। जब याराकू ऊपर होता तो अपने पुष्ट बलवान पंजों से उसे धक्के, चोटे, घूंसे, लाते मारता। कैसी भयानक लड़ाई थी यह जो घंटों तक चली।
या अंत में याराकू मेढक थक कर चूर चूर हो गया। माना कि वह अपने पूरे बल से लड़ा था। नगर बादल भूत ने उसे अपने चमकते डोरों से ऐसा कसकर जकड़ लिया था कि वह बिल्कुल हिल-डुल ना पा रहा था। मैं हार गया, मैं हार गया, अब तो मैं मर जाऊँगा, साहसी याराकू ने हताश होकर सोचा। इतने ही में चारों ओर पहाड़ व घाटियाँ गूंज उठे। याराकू, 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 याराकू। गाँव के सभी लोग, आदमी, औरतें, बच्चे चीड़ की जलती मसाले पकड़े याराकू का नाम ज़ोर ज़ोर से पुकारते, कोलाहल करते ताल की ओर बढ़ते चले आ रहे थे। उनकी आवाज़ें धीरे धीरे पास और भी पास आती चली आ रही थी। उनकी आवाज़ें सुनकर याराकू में नई ताकत, नया उत्साह जाग उठा। पूरा गाँव मेरे मित्र मेरे साथ हैं, मैं अपनी आखिरी सांस तक इनके लिए लड़ूँगा, याराकू मेढक ने सोचा। वह अपनी पूरी ताकत से छलांग मारकर बादल भूत पर कूदा और उसके चिपचिपे धागे जो उसे कसकर लपेटे थे टुकड़े टुकड़े कर डाले। अचानक एक बहुत बड़े भयंकर जल के झरने ने पूरा आकाश ढक डाला। गड़गड़ गड़गड़ गरजते गिरते पानी की मोटी मोटी धाराओं ने बादल भूत पर आक्रमण कर दिया। उसे घसीटकर उसके चिपचिपे धागे तोड़ मरोड़ कर ताल में बहा डाला। आह, ओ पहाड़ों के देवता, अरिगातो अरिगातो, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आप मेरी बहुत मदद कर रहे हैं, याराकू मेढक बोला और बादल भूत को पीछे गहरे ताल में कुदा दिया। मैं तुम्हें मार डालूँगा दुष्ट भूत, वह चिल्लाया और अपना विशाल मुँह खोलकर बादल भूत को मारने लगा। भयानक लड़ाई खत्म हो गई। पहाड़ों पर नई सुबह की लाली धीरे धीरे फैल रही थी। मेरे गाँव वालों, मेरे मित्रों, खुश हो जाओ, बादल भूत मर चुका है, याराकू गाँव वालों को और पास पास आते देखकर चिल्लाया। मगर एकाएक उसकी आवाज़ धीमी धीमी कमज़ोर होती गई। उसे ऐसा लगा कि उसकी सांस आवाज़ नहीं निकल रही है। वह न और कुछ बोल सका और न सांस ले सका। वह धीरे धीरे रेंगते सरकते ताल के किनारे बिना हाथ पैर हिलाए पड़ा रहा। एक बार फिर आकाश जल के झरने ने पूरा ढक लिया। हल्की हल्की कोमल बौछारें याराकू मेढक पर धीरे धीरे बरसने लगी, मगर उसका कुछ लाभ ना हुआ, क्योंकि याराकू ने बादल भूत को निगला था।
और उसका जहर पूरे बदन में फैल चुका था। उसका शरीर पत्थर बन गया था। जब गांव वाले वहां पहुंचे तो एक पत्थर का विशाल मेढक दिखा, जिसका मुख याराकू जैसा था। यह देखकर वो हक्के बक्के रह गए। याराकू ने हम सबकी रक्षा के लिए बहादुरी से अपनी जान दे डाली। गांव वाले आंसू बहाते बहाते बोले, अरिगातो अरिगातो, धन्यवाद धन्यवाद याराकू, आप जैसा साहसी व महान मनुष्य और कोई नहीं। हे पहाड़ों के देवता, आप उसे अपने ही में रखना। गांव वाले हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगे, हम सब तुम्हारी पत्नी और बूढ़े माता पिता की हर प्रकार से देखभाल करेंगे। तब से हर साल उस गांव में उसी दिन धन्यवाद प्रदान करने का उत्सव मनाया जाता है। गांव के सभी लोग ताल के किनारे जमा होकर धूप मोमबत्तियां जलाते हैं। पहाड़ों के देवता व विशाल पत्थर के मेढक याराकू की याद में फूल पत्ते अर्पण करते हैं और धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद। अभी आप सुन रहे थे जापानी लोक कथा बादल भूत।